तो आज आप लोग के इंग्लिश का Exam था और सबसे पहले तो आप लोग को बहुत बड़ा वाला कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि मुझे पता है कि आप में से काफ़ी बच्चों के मैसेज आ रहे हैं भैया बहुत ज़्यादा इजी आया था Exam, बहुत तगड़ा आया था। और मैं आपको डेफिनेटली बता दूं, जब मैंने आपके क्वेश्चन पेपर को चेक करा तो उसके अंदर लिटरेचर वाले पार्ट में जो मैंने आप लोग को क्वेश्चन दिए थे एज इट इज़ वही छप करके आए। यकीन नहीं होगा आप लोग को, डिस्क्रिप्शन में वही pdf है, एक बार ही जा करके चेक कर लेना। एक दो क्वेश्चन की जो लैंग्वेज थी उसको हार्ड कर दे गया, एक दो क्वेश्चन की, वरना सारे के सारे एज इट इज़। मैं तो डर रहा था कि यार कहीं लैंग्वेज को भारी ना कर दे, नहीं नहीं, इस बार इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। इंग्लिश के Exam को तो इन्होंने बहुत बहुत अच्छा किया, मैं मना नहीं करूँगा। आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी नॉर्मल टाइप का था, जैसे मैंने आप लोग को बताया था सॉल्व करना, अगर आपने कर लिया होगा डेफिनेटली करूँ बहुत अच्छे मार्क को, बहुत तगड़े मार्क को स्कोर करके आओगे, लिखित है मेरा। बिल्कुल भी आप जो है इंग्लिश के Exam को लेकर के परेशान मत हो। अच्छा गया है तो उतावले मत हो, क्योंकि अगर ज़्यादा उतावले हो जाओगे तो फिर वही बात है कि आप लोग अपने मैथ्स के लिए तैयारी नहीं करोगे, क्योंकि cbse का किसी भी कंडीशन में भरोसा नहीं कर सकते। इंग्लिश आप लोग का ईजी आया तो मैथ्स भी ईजी आएगा, हम लोग मेहनत करेंगे ईजी ही आएगा, लेकिन ज़्यादा उतावले नहीं होंगे क्योंकि हमें मेहनत करनी है। जब तक मेहनत करेंगे जब तक कि पूरा Exam कंप्लीट नहीं हो जाता, पूरे Exam कंप्लीट हो गए पाँचों के पाँचों, उसके बाद तुम चाहे खुश हो चाहे तुम नाचो चाहे कुछ भी करो, तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। Thank you.